तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता देता हूं कि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला क्या हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप कैसे Hindi typing सीख सकते हैं। चाहे आपका लेआउट कृतिदेव है, remington gail है, इनस्क्रिप्ट है, सभी लेआउट के बारे में आज के इस वीडियो में हम बताएंगे आप सभी को, वो भी फ्री में। इससे पहले कुछ ज़रूरी बातें मैं आप सभी को बता देता हूँ। यदि आप Typing सीखना चाहते हैं और किसी ऐसे व्यक्ति से पूछते हैं जो ऑलरेडी Hindi typing जानता हो, तो वो आपको सजेशन करेगा कि आप जे आर Typing tutor खरीद लो। तो एक बार मैं आप सभी को जे आर Typing tutor का प्राइस दिखा देता हूँ। यदि आप सॉफ्टवेयर खरीदने की सोच रहे हैं तो, तो 10 दिन के लिए दो सौ नब्बे रुपये देना पड़ेगा, एक महीने के लिए चार सौ नब्बे रुपये देना पड़ेगा, तीन महीने के लिए सात सौ नब्बे रुपये देना पड़ेगा और छः महीने के लिए एक हज़ार नब्बे, एक साल के लिए चौदह सौ नब्बे, दो साल दो पीसी चौबीस सौ नब्बे रुपये आपको देना पड़ेगा। तो यदि आप जे आर Typing tutor खरीदना चाहते हैं तो इतना आप दे करके खरीदेंगे, लेकिन ये देने की आपको ज़रूरत नहीं है। यदि आप Hindi typing सीखना चाहते हैं तो आप फ्री में भी सीख सकते हैं। कैसे, तो चलिए मैं आप सभी को बताता हूं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूं एक न्यू पेज और यहाँ पर आप सभी को टाइप करना है Typing बाबा। ऊपर में आप स्पेलिंग देख लेना। जैसे आप Typing बाबा सर्च करते हैं तो एक वेबसाइट आएगा फर्स्ट में ही, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको वेबसाइट दिखेगा, आप देख लेना ऊपर में Typing बाबा डॉट कॉम आपको दिख भी रहा होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखोगे तो एक ऑप्शन है Typing ट्यूटर का। इस पर जब आप माउस का कर्सर ले जाते हैं तो यहाँ पर चार ऑप्शन ओपन होता है। पहला इंग्लिश Typing ट्यूटर और दूसरा यहाँ पर Hindi typing tutor कृतिदेव है, नीचे में यहाँ पर Hindi typing tutor mangal inscript है और नीचे में आप देख सकते हैं Hindi typing tutor old है। तो अभी जितना एग्जाम अभी हो रहा है प्रेजेंट टाइम में वो mangal font पर ही हो रहा है। तो इस पर आपको क्लिक करना है mangal font वाले ऑप्शन पर। तो फिर से एक नया पेज आप सभी के सामने ओपन होगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करके जब नीचे जाएंगे तो एक ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया हुआ है स्टार्ट लर्निंग का। तो इस पर एक बार आप क्लिक करेंगे। जब आप इस पर आप क्लिक करेंगे तो लेसन वाइज आपको यहाँ पर दिखाएगा। जैसे आप देख सकते हैं फर्स्ट लेसन यहाँ पर आ चुका है। तो मैं यहाँ पर आप सभी को टाइप करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर मात्रा दिया हुआ है तो मात्रा के लिए मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ तो दो मात्रा हमने दे दिया, फिर र है तो र भी हम टाइप कर दिए, फिर से मात्रा है तो मात्रा के लिए फिर से हम टाइप करेंगे। इस तरह से आपको यहाँ पर टाइप करना है। और नीचे जब यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल आप करते हैं तो यहाँ पर फिंगर भी आपको बताएगा कि किस फिंगर से यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो जस्ट जो आपको जे आर Typing tutor में दिया हुआ है वो यहाँ पर फ्री में है। अब अगर लेसन आप चेंज करना चाहते हैं तो ऊपर में आप देख सकते हैं लेसन का ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। जो भी लेसन आप टाइप करना चाहेंगे यहाँ से लेसन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं लेसन टू में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क वाला आ गया है। अब लेसन अगर हम थ्री में जाते हैं तो एक आर की मात्रा और ता आ गया है। अगर लेसन हम यहाँ पर जाते हैं सिक्स में तो र क च त क यहाँ पर आ चुका है। जब आपका पूरा लेसन कंप्लीट हो जाएगा, टोटल यहाँ पर लेसन आप देख सकते हैं सत्तर लेसन यहाँ पर दिया हुआ है। जब सारा लेसन आपका कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आप जाएंगे टेस्ट में। तो टेस्ट में यहाँ पर आप बगल में देख सकते हैं ऑप्शन दिया हुआ है Hindi typing टेस्ट। तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है तो एक नया पेज आप सभी के सामने यहाँ पर ओपन होगा। थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम यहाँ पर इंटर करने के लिए कहेगा, आप यहाँ पर नाम इंटर कर देंगे। उसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं सेलेक्ट टेस्ट टाइम यहाँ पर दिया हुआ है, तो टाइम आपको सेलेक्ट कर लेना है।
एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट दिया हुआ है। इसके नीचे आप देख सकते हैं सेलेक्ट पैराग्राफ यहाँ पर दिया हुआ है। तो यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे तो बहुत सारा यहाँ पर पैराग्राफ आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। कोई एक यहाँ पर पैराग्राफ आपको सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं उसके नीचे है सेलेक्ट कीबोर्ड। कीबोर्ड में यहाँ पर इनस्क्रिप्ट लेआउट है और रेमिंगटन लेआउट है, तो दोनों में से एक लेआउट आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर रेमिंगटन सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके नीचे थोड़ा सा आएंगे तो यहाँ पर सेट वर्ड लिमिट यहाँ पर दिया हुआ है, आप यहाँ पर वर्ड लिमिट भी सेट कर सकते हैं। इसके नीचे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन यहाँ पर बैक स्पेस का है। बैक स्पेस अगर आप इनेबल करना चाहते हैं तो इनेबल कर सकते हैं, अगर आप डिसेबल करना चाहते हैं तो डिसेबल भी कर सकते हैं। इसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है हाईलाइट एंड ऑटो स्क्रॉल का। अगर आप चालू रखना चाहते हैं तो इनेबल कर सकते हैं, यदि आप बंद करना चाहते हैं तो डिसेबल कर सकते हैं। इसके बाद आप नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है स्टार्ट इन एग्जाम मोड, तो इस पर एक बार आप क्लिक करेंगे। जैसे आप एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऊपर में पैराग्राफ आ जाएगा और इसके जस्ट नीचे आप यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर टाइप करें ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा टाइप करके आप सभी को दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर खाद लिखा हुआ है तो खाद लिखने के लिए इस तरह से खाद आप लिख सकते हैं। सुरक्षा अगर लिखना है तो इस तरह से आप सुरक्षा लिख सकते हैं, ठीक है। जब आपका टाइम ओवर हो जाएगा तो सबमिट यहाँ पर मैं आपको करके दिखा देता हूँ। टाइम जब कंप्लीट होगा तो इस तरह से यहाँ पर आपका रिजल्ट शो होगा। वर्ड आप कितना पर मिनट मार रहे हैं वो आपको यहाँ पर शो करेगा। इसके नीचे आप एक्यूरेसी भी चेक कर सकते हैं। टोटल आपने कितना वर्ड इंटर किया है वो भी आप देख सकते हैं। एरर आपने कितना दिया है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। एरर का रेट यहाँ पर दिखाएगा। बैक स्पेस आपने कितना बार प्रेस किया है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। थोड़ा सा जब नीचे जाएंगे तो यहाँ पर वो पैराग्राफ दिख जाएगा खास सुरक्षा का। तो यहाँ पर अगर आप एरर करते हैं तो फुल मिस्टेक के लिए यहाँ पर रेड हो जाएगा और हाफ मिस्टेक अगर करते हैं तो ब्लू कलर का यहाँ पर आइकन दिखाई आपको देगा। इसके थोड़ा सा नीचे अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप सभी को शॉर्टकट भी देखने के लिए मिल जाएगा। बहुत सारा शॉर्टकट यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे सेमीकोलन है, डबल कॉमा है, हच है, डॉलर है, परसेंटेज है। नीचे में आप देख भी सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा वेबसाइट है। यदि आप Hindi typing सीखना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर आकर के फ्री में Hindi typing सीख सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों I hope आप सभी लोग समझ चुके होंगे कि कैसे फ्री में Hindi typing सीखा जा सकता है। अब दोस्तों इस वीडियो को आप अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। यदि किसी को Typing सीखना रहेगा तो इस वीडियो को देखने के बाद वो हिंदी में फ्री में Typing सीख सकता है। इसी तरह के अमेजिंग फैक्ट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, बेल आइकन भी ज़रूर ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि अगला वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा।